Hello everyone, welcome back to my channel. अगर आपने इस ड्रामे के पिछले पार्ट्स नहीं देखे होंगे तो उन्हें भी ज़रूर देख लेना, वरना आपको ये ड्रामा समझ नहीं आएगा। इस पार्ट को स्टार्ट करते हैं। इस पार्ट के स्टार्ट में हम देखते हैं फा पूल साइड खड़ी होकर चास ने जो उसके साथ किया वो सोच रो रही होती है। उसके पास वत आता है जो उसके लिए परेशान होता है, पूछता है जो चार्ल्स ने उसके साथ किया वो स्क्रिप्टेड नहीं था ना? फा हाँ बोलती है। तो वह चार्ल्स पर चिढ़ कर कहने लगता है वो कभी तुम्हारी रिस्पेक्ट नहीं करता, पता नहीं कि वो उसके साथ इतना बुरा बर्ताव क्यों करता है, लेकिन अब और नहीं, वो अभी चार्ल्स को अच्छा सबक सिखाएगा। और ये बोल जाने लगता है उसे पीटने के लिए, लेकिन फा उसका हाथ पकड़ के रोकती है, बोलती है प्लीज़ चार्ल्स से दूर रहो, वो कुछ भी कर सकता है। और ये बोल रोने लगती है। तो वत रुक जाता है, वो उसे कंसोल करता है। फा वत के गले लग रो रही होती है और उन दोनों को गले लगता प्रे भी देख लेते हैं। अब ये आगे क्या करेगी आप समझ ही गए होंगे। यहाँ साइचौन भी फा को ढूंढ रहा होता है। उसके पास ये चिमकांडी आती है। पहले तो प्रे चास से उसने जो फा को किस किया था उस बारे में सवाल पूछने लगते हैं। तो चास बोलता है वो तो बस उसकी एक्टिंग का प्ले का रोल था, इससे ज़्यादा कुछ नहीं, वो उस पर ट्रस्ट कर सकती है। अब आगे ये प्रे उसे बताती है कि उसने वत और फा को हक करते देखा था, जो सुन चास शौक होता है और वो गुस्से में उस तरफ जाने लगता है। ये प्रे का उसको भड़काने का प्लान सक्सेस होता देख वो खुश हो रही होती है। अब चार्ल्स भी उन दोनों को गले लगता देखता है, गुस्से में उनकी तरफ आता है। फा को अपनी तरफ खींच वत को पंच मारने हाथ उठाता है तो फा वत के सामने आ जाती है। तो चार्ल्स रुक जाता है, वो शौक हो जाता है कि फा वत के सामने आ गई। चार्ल्स वत से कहने लगता है कि क्या तुम रियल मैन नहीं जो एक लड़की के पीछे छुप रहे हो। वत को गुस्सा आता है, वो भी उसे मारने जाता है तो फा उसे रोक लेती है और वो चार्ल्स को इग्नोर कर वत का हाथ पकड़ उसे अपने साथ चलने को बोल ले जाने लगती है। चार्ल्स ये सब कैसे देखता, वो चिढ़कर फा के सामने आ जाता है और बोलने लगता है क्या तुम दोनों एक दूसरे से इतना ज़्यादा प्यार करते हो कि मैं डॉक्टर वत पर हाथ भी नहीं उठा सकता, है ना? फा चार्ल्स की बातों से परेशान हो गई होती है। वो चार्ल्स से पीछा छुड़ाने के लिए झूठ बोल देती है कि वो वत से प्यार करती है, जो सुन साइचौन के साथ वत भी शौक होता है। फा कहती है तुमने सच सुन लिया ना, अब मुझे दोबारा बॉदर मत करना, और ये बोल जाने लगती है। चार्ल्स उसका हाथ पकड़ के कहने लगता है वो उसे वत के साथ नहीं जाने देगा। फा उसे रोकर उसे छोड़ने को बोल रही होती है, जाने देने बोल रही होती है। साइचौन सुनता नहीं। वत ये सारा सीन देख चार्ल्स को फा को छोड़ने को बोलता है। चार्ल्स को वत पर गुस्सा आता है, वो उसे पंच मारने जाता है तो फा वत को बचाने के लिए चार्ल्स को स्विमिंग पूल में धकेल देती है। फा जानबूझ के उसके सामने वत का हाथ पकड़ चार्ल्स की तरफ कोल्ड सा बिहेव कर वत के साथ वहाँ से चली जाती है। चार्ल्स शॉक होता है कि फा कितनी ज़्यादा उससे नफरत करती है, उसे हर्ट भी होता है, गुस्सा भी आता है।
वत फा को उसके घर छोड़ता है। फा वत का सॉरी करती है कि उसने चार्ल्स के सामने वो सब कहा। वत फा की कंडीशन समझता है। फा से प्रॉमिस लेता है कि अगर चार्ल्स दोबारा उसे परेशान करे तो वो उसे बताएगी। फा यस कर घर के अंदर जाती है। घर में गुस्से में आग बबूला होकर बैठी प्रे फा की तरफ घूर कर देख रही होती है। उस पर चिल्लाकर कहने लगती है कि फा चार्ल्स से फ्लर्ट करती है, जबकि उसे पता है चार्ल्स को वो लाइक करती है। फा उसे समझाने जाती है कि वो सब गलतफहमी है, लेकिन वो कुछ नहीं सुनती। बोलती है फा उससे जेलस है, वो हमेशा से फा का ख्याल रखती आई है, प्यार करती आई है, लेकिन फा एहसान फरामोश है और चार्ल्स को प्यार करने के बारे में वो सोच भी नहीं सकती। चार्ल्स उसका है और ये बोल वहाँ से चली जाती है और फा बस रोती रह जाती है। वो अपने आप को दोषी मानती है और इन दोनों को झगड़ते आंट भी देखती है, उन्हें बुरा लगता है। वो उसके पास आती है, रोती हुई फा को संभालती है। फा को अब भी समझ नहीं आ रहा है कि प्रे उससे सिर्फ प्यार करने का दिखावा करती है। उसे नहीं पता है कि प्रे उसकी रियल सिस्टर नहीं है। आंट याद करती है कि बचपन से ही जो है प्रे छोटी फा से नफरत करती आई है, क्योंकि फा के आने के बाद उसका उसके मॉम डैड के साथ का प्यार बढ़ गया था। अब हम साइचॉन को देखते हैं। साइचॉन प्रे ने सारी फा के खिलाफ कही बातों को सच मान बैठा है। उसे सच में लगने लगा है कि फत और फा एक दूसरे से प्यार करते हैं। वो ये सब सोच गुस्से में अपने हाथ से दीवार पर पंचेस मारता है, जिससे उसके हाथ से खून निकलने लगता है। वो गुस्से में फा को सबक सिखा के रहेगा बोलने लगता है। उससे रिवेंज लेने का डिसाइड करता है। अब नेक्स्ट डे फा अपने घर से निकल रही होती है। वहाँ से चार्ल्स गुजरता है। वो फा की तरफ देखता है और, और अपने बैंडेज वाले हैंड को देख स्माइल करके बिना कुछ कहे आगे चले जाता है। फा रिलैक्स होती है कि चार्ल्स अब उसका पीछा नहीं करेगा ना। ये तो समुंदर में आने वाले आंधी तूफान से पहले की वाली शांति है। अब हम एक कॉफ़ी शॉप में इस ड्रामा की पुरानी कैरेक्टर मैमी को काम करते देखते हैं। उससे कॉफ़ी ठीक से बन नहीं रही होती, वो ज़्यादा शुगर डाल देती है तो उसकी मैनेजर उस पर चिल्ला रही होती है। वहाँ पर जेम्स भी आया होता है क्योंकि ये कॉफ़ी शॉप फा के ऑफिस के सामने ही है। जेम्स उस लड़की को डांटता देख वो उसे यानी मैमी को बचाने के लिए बोलता है कि उसने ही ये स्वीट कॉफ़ी ऑर्डर की थी और वो मैमी को इशारा करता है तो मैमी समझ जाती है कि ये इसे बचा रहा है। बाद में वो जेम्स का थैंक यू करती है उसे बचाने के लिए जॉब से फायर होने से। जेम्स बोलता है कोई बात नहीं, और प्रे जेम्स से बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस हो जाती है। समझ रहे हो ना मैमी क्या सोच रही है। अब थोड़ी देर बाद फा भी वहाँ कॉफ़ी लेने आती है। वो दोनों पास से गुजरती है लेकिन मैमी फा को नहीं देख पाती। आगे ड्रामा में मैमी का भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है। अब हम चार्ल्स को देखते हैं जो प्रे को अपने साथ मीटिंग के लिए चलने को बोलता है। प्रे जाती है। हम देखते हैं वहाँ बहुत सारी मीडिया आती है। प्रे को नहीं पता कि ये यहाँ क्यों आई है। चार्ल्स मीडिया के सामने ये अनाउंस कर देता है कि वो और प्रे जल्द ही शादी करने वाले हैं, जो सुन प्रे शॉक होती है और खुश भी।
हंस ले चार्ल्स बेटा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा महंगा पड़ने वाला है। अब हम फा को देखते हैं जिसके फ़ोन पर भी इस अनाउंसमेंट का वीडियो आ जाता है जिसे चार्ल्स ने ही भेजा होता है, जिसे देख वो पूरी तरह शॉक हो जाते हैं, टेंशन में आ जाते हैं। उसके दोस्त भी ये न्यूज़ देख शॉक हो जाते हैं। वो गुस्से में चार्ल्स से मिलने निकल पड़ते हैं। वो दोनों उसे रोकने की कोशिश करते हैं लेकिन वो वहाँ से चले जाते हैं। अब वो पहुँच जाते हैं चार्ल्स के पास। गुस्से में चिल्लाते हुए कहने लगते हैं कि वो उसकी सिस्टर से दूर रहे, नहीं तो वो उसे छोड़ेगी नहीं। चार्ल्स पूछता है वरना वरना क्या कर लोगी तुम, कुछ नहीं कर सकते तुम। वो प्रे से शादी करेगा, प्रे उसकी वाइफ और फा बस उसकी एक मिस्ट्रेस बनकर रह जाएगी। फा चिढ़कर उसे फिर से किक मार देती है एंड तभी वहाँ प्रे आ जाती है। फा उससे अकेले में बात करना चाहती है लेकिन वो उसे इग्नोर कर चार्ल्स का हाथ पकड़ जाने लगती है। फा उसे रोकने के लिए उसे बता देती है कि चार्ल्स ने उसका रेप किया था, जो सुन वो दोनों शॉक। प्रे को फा की बातों पर यकीन नहीं आता तो फा चार्ल्स को सच बोलने को बोलती है, लेकिन चार्ल्स कैसे सच बताएगा, वो तो फा को ही हर्ट करना चाहता है। वो बेचारा बनने का प्रिटेंड करता है जैसे उसने कुछ नहीं किया हो, और वो फा पर ही इल्ज़ाम लगाता है कि वो उस पर झूठा इल्ज़ाम लगा रही है। प्रे से कहता है कि उसने ऐसा कुछ नहीं किया और ये प्रे उसकी ही बात मानती है और फा को चार्ल्स से माफ़ी मांगने को बोलती है। फा परेशान गुस्सा होकर वहाँ से चली जाती है। चार्ल्स ये सब कर बहुत ही ज़्यादा पछताने वाला है। अब नाइट में चार्ल्स और प्रे साथ में घर आते हैं, जहाँ प्रे बहुत ज़्यादा ड्रंक दिखती है। चार्ल्स उसे संभाल रहा होता है, प्रे उसे चिपक रही होती है। चार्ल्स उसे उसके रूम में ले आता है, उसे बेड पर सुलाता है। साइचन कुछ सोचता है और रूम की विंडोज़ खोल वहाँ खड़े होकर फा के घर की तरफ देखने लगता है और फा की भी नज़र प्रे के रूम में खड़े चार्ल्स पर पड़ जाती है। चार्ल्स उसे देख हंसता है, जानबूझ के रूम की लाइट्स ऑफ कर देता है। अब ये फा प्रे के लिए परेशान हो जाती है कि कहीं चार्ल्स उसकी सिस्टर के साथ कुछ कर ना दे, तो वो भी भागी दौड़ी प्रे के घर आती है, ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाने लगती है। प्रे दरवाज़ा खोलती है तो फा रूम के अंदर घुस चार्ल्स को ढूंढने लगती है, लेकिन वहाँ चार्ल्स नहीं होता। प्रे उसे कुछ काम नहीं है क्या बोल रूम से निकाल देती है। फा उसे समझाने जाती है कि चार्ल्स से शादी ना करे, वो अच्छा इंसान नहीं है, लेकिन वो सुनती नहीं, उसे ढकेल देती है। चार्ल्स ने ऐसा फा को परेशान करने के लिए किया था। उसके घर पर कोई दरवाज़ा खटखटाता है, उसे लगता है कि वो ज़रूर फा होगी, तो वो खुश होकर दरवाज़ा खोलता है, लेकिन वो सामने वत को देख शौक हो जाता है। वत सीधे उसके घर के अंदर घुस जाता है, गुस्से में पूछने लगता है कि तुमने प्रे को शादी के लिए क्यों प्रपोज किया। उसे पता है कि वो प्रे से प्यार नहीं करता। चार्ल्स हंसकर कहता है तुम्हारा प्रे के साथ ब्रेकअप हो चुका है, अब वो किससे भी शादी करे वो उसकी मर्जी। वह चिल्लाकर कहता है लेकिन वो तुम्हारे जैसा इंसान नहीं हो सकता, उसे पता है कि वो किस टाइप का इंसान है। चार्ल्स को अपनी इंसल्ट सुन गुस्सा आता है, बोलता है तो तुम मेरे बारे में नहीं जानते तो ऐसी बातें मत करो। चार्ल्स एडमिट करता है कि वो प्रे से प्यार नहीं करता, तो ये सुन वह चिढ़कर उसका कॉलर पकड़ लेता है। यहाँ चार्ल्स वत को बता देता है कि फा उसकी वाइफ है।
जो सुन वत शौक होता है। उसे वो टाइम याद आता है जब भी उसने फा को रोते, हर्ट होते, दुखी होते देखा था। चार्ल्स ने ही फा को इतना ज़्यादा हर्ट किया था, ये जान वत गुस्से में उसे पंचेस मारता है तो चार्ल्स भी उसे मारता है। दोनों में फाइटिंग स्टार्ट हो जाती है। ड्रामा में जितनी बार भी फाइटिंग देखा है उसमें सबसे ज़्यादा साइचोन ही मार खाता है। एंड तभी वहाँ साहत पहुँच जाता है, जो ये सीन देख शॉक हो जाता है। वो जल्दी से भागकर वत को चार्ल्स से दूर करता है और वत को पुलिस को बुलाने की धमकी देकर वहाँ से जाने को बोलता है। वत वहाँ से चला जाता है, साहत चार्ल्स को संभालता है और अब वत पहुँच जाता है फा के घर। वत फा के फेस पर चोटों के निशान देख उसे उसका कारण पूछने लगते हैं। यहाँ वत फा की चिंता करते हुए उसे पूछ ही लेता है कि क्या चार्ल्स ने उसे असॉल्ट किया था। वत बार बार पूछता है। वत को ये पता चल गया है, ये देख फा शौक होकर रोने लगती है। वत उसकी चिंता करते हुए कहता है कि उसने उसे क्यों नहीं बताया, अकेले इतना सब क्यों सहती रही। फा वत के गले लग बहुत ज़्यादा रोने लगती है। बाद में वत फा को सॉरी करता है कि एक भाई होने के नाते वो उसका ख्याल न रख पाया। वो प्रे को इस बारे में बताने को बोलता है। फा बोलते हैं उसने उसे बताने की कोशिश करी थी पर उसने उसका विश्वास नहीं किया। फा उसे ये भी बताती है कि चार्ल्स को ये लगता है कि वो उसे पहले से जानता है। वह कुछ सोचता है, कहता है शायद तुम तीन सालों पहले मेन आइलैंड पर उससे मिल चुकी होगी। फा परेशान हो जाती है। वह उसे कहता है ये बाद में देखेंगे, पहले वो दोनों मिलके डिसाइड करते हैं कि वो प्रे के सामने चार्ल्स का असली चेहरा लाकर ही रहेंगे। अब हम नेक्स्ट डे फा को चार्ल्स के घर के सामने खड़ा देखते हैं। चार्ल्स घर के बाहर आता है। फा चार्ल्स को ज़रूरी बात करने के लिए मिलना चाहती है बोलते हैं और उन दोनों को प्रे देख लेती है, जिसे फा भी नोटिस करते हैं। फा घर जाते हैं, वत को कॉल करते हैं। ये उन दोनों का ही प्लान है चार्ल्स की सच्चाई प्रे के सामने लाने का। क्या इन दोनों का प्लान सक्सेस होगा चार्ल्स की सच्चाई सामने लाने का? क्या प्रे फा की बातों पर यकीन करेगी और आगे क्या करेगा चार्ल्स? क्या वो फा को हर्ट करने के लिए प्रे से शादी कर लेगा? जानेंगे हम नेक्स्ट पार्ट में, उसे ज़रूर देखना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर कर लेना। Thank you.